Hey guys, welcome to psych awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की वैकेंसी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है Psychology फील्ड के लिए, क्योंकि जितनी भी पोस्ट आ रही थी अभी वो एक्सपीरियंस बेस्ड पर आ रही थी, बट ये जो वैकेंसी है ये फ्रेशर्स के लिए भी है और एक्सपीरियंस के लिए भी है। तो इसमें आप जो सिंपल अप्लाई कर पाओगे, अगर बीए इन Psychology आपने करा है तो आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। रेगुलर अपॉइंटमेंट है, लेवल जो आपका 6th pay का लेवल आपको मिलेगा, यानी कि thirty, thirty five to forty five thousand के बीच में 6th pay कमीशन का आपका इसमें है, क्योंकि गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग है ये। साथ में इसमें पीजीटी की भी वैकेंसी, बट मैं बात करूंगा BA in psychology in Counselor के ऊपर, जो 6th pay कमीशन के ऊपर है। तो जो फॉर्म की जो ऑनलाइन फॉर्म था भरने का वो 27 फरवरी से स्टार्ट हो गया था फॉर्म भरना, ठीक है। 27 फरवरी से फॉर्म की डेट आ गई थी और जो क्लोजिंग डेट है फॉर्म भरने की वो है 15 मार्च तक आप फॉर्म भर सकते हो। 15 मार्च के बाद आप फॉर्म नहीं भर पाओगे अपने, ठीक है। और इसमें क्या क्या चीज़ें देख लो, ये जो वैकेंसीज हैं आपकी ये 23 प्लस DAV में है, यानी कि दयानंद एंग्लो वैदिक जो स्कूल है 23 प्लस ग्रुप ए और ग्रुप बी दोनों में स्कूल है अलग अलग, तो 23 प्लस स्कूल है, तो हर स्कूल में एक एक वैकेंसी होगी। तो 23 24 वैकेंसी हमें Counselor की है, वो भी रेगुलर, तो जो क-, बहुत ही कमी से आती है, ठीक है, बहुत कमी से ऐसे आती है रेगुलर। अब मैं बात करता हूँ इसमें और चीज़ें देखो, आपको इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना है और सारी चीज़ आपको इसमें ऑनलाइन करनी है। तो एक बार अपना फॉर्म भर लोगे तो अपना फॉर्म यहाँ पर एडिट नहीं कर पाओगे, तो अपना जब एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे तो ध्यान से अपना फॉर्म भरना है, ठीक है। एक से दो, अ, पोस्ट के लिए फॉर्म नहीं भर पाओगे, सिंपल एक पोस्ट के लिए फॉर्म भरा जाएगा। और इसमें और क्या चीज़ है बाकी आप पढ़ लेना, आपकी फ़ोटो तो लगेगी इसमें, ठीक है, सब कुछ इसमें मेंशन होगा। बाकी मैं आपको पीडीएफ रीड करके दिखा देता हूँ कि पीडीएफ में क्या मेंशन करा गया है और कितनी वैकेंसी है। पीडीएफ इसका बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, ठीक है, पीडीएफ इन्होंने क्लियर नहीं डाला है, पीडीएफ काफ़ी ब्लर है, बट फिर भी मैं आपको बोलता हूँ, आप सुनते रहना अच्छे से। जो वैकेंसीज हैं, पहले बात करता हूँ मैं किसकी, पीजीटी की। तो उसमें पीजीटी की वैकेंसी कहाँ पर है, पीजीटी यहाँ पर है आपका, पीजीटी Psychology की वैकेंसी भी जिसमें दिख नहीं रही है, ठीक है। तो पीजीटी की वैकेंसी अगर हो तो आप देख लेना। बाकी मैं बात करता हूँ किसकी, इसमें मैं Counselor की बात कर रहा हूँ, वेलनेस टीचर एंड Counselor की यहाँ पर पोस्ट देखो ये है। तो पीडीएफ बिल्कुल भी क्लियर नहीं है इसका, तो दिखाता हूँ फिर भी आपको। इसमें जो वैकेंसी है वेलनेस टीचर एंड Counselor, साथ में स्पेशल एजुकेटर, ये सब अलग अलग पोस्ट है। तो ये जो वैकेंसी है आपकी किसके अंदर होगी, ये पीआरटी के अंदर वैकेंसी है आपकी वेलनेस Counselor एंड टीचर की, जिसमें बेसिक पे आपको 35,400 पर मंथ, लेवल 6 की पोस्ट है, प्लस, प्लस आपको डीएनएस अलाउंस मिलेगा अलग अलग स्कूल के अकॉर्डिंग, यानी कि आपकी मंथली जो है वो 43 के करीब आपकी बन जाएगी मंथली आपकी सैलरी, 43 पर मंथ, 43,000 पर मंथ। तो जो बेसिक पे है वो 35,000 है, बाकी अलाउंस वगैरह लेवल 6 का पे कमीशन आपको इसमें मिलने वाला है। और एलिजिबिलिटी देखते हैं क्या एलिजिबिलिटी है इसमें, कैसे आप इसमें फिल कर पाओगे। और अदर वैकेंसीज भी हैं, बट मैं आपकी Counselor की बात कर रहा हूँ। तो एक बार पीडीएफ बिल्कुल भी क्लियर इसका वैसे है नहीं। तो जो आपकी Counselor की है, Counselor एंड वेलनेस टीचर, आपने ग्रेजुएशन करा हो या फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन करा हो इन Psychology तो आप इसमें भर पाओगे, ठीक है। बी ए, बी एस सी या फिर एम ए, एम एस सी करा हो Psychology से, तो Counselor एंड वेलनेस टीचर में फॉर्म भर पाओगे ईजिली। और स-, अगर आपने B A, B S C in psychology या M M S C in psychology नहीं करा है तो फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन यानी पी जी करा हो अपना चाइल्ड डेवलपमेंट में तो भर पाओगे। और अगर आपने डिप्लोमा करा है B A B S C M M S C के साथ डिप्लोमा करा है काउंसलिंग में, तो भी फॉर्म भर पाओगे, बट काउंसलिंग डिप्लोमा नहीं है, simple B A B S C M M S C psychology में तो भी फॉर्म अपना भर पाओगे, ठीक है। ये रखिए क्वालिफिकेशन इसकी। डी ए वी क्वालिफिकेशन काफ़ी ईजी रहती है, इससे पहले वेस्ट बंगाल जोन में आई थी तो उसमें भी काफ़ी बच्चों का भी शॉर्ट लिस्टेड हुआ है, उनका एग्जाम होना है बारह या तेरह मार्च को, और ये उसके बाद नई आ गई है रेगुलर, ठीक है, क्योंकि उसमें थी उन्नीस या बीस प्लस, लेकिन इसमें ट्वेंटी थ्री प्लस है। अब यहाँ पर एक चीज़ मेंशन देखो, यहाँ पर लिखा है कि एट एटलीस्ट थ्री ईयर का एक्सपीरियंस, बट यहाँ पर क्लियरिटी ये नहीं है कि उन्होंने लिखा है कि at least three year experience in primary classes one to five. अब जो Counselor के लिए है, कोई भी स्कूल वन टू फाइव के लिए, कोई भी क्लासेस के लिए Counselor अपॉइंट तो करता नहीं, पहले बात ये, एक से पाँच की क्लास के लिए कोई भी school counselor को अपॉइंट नहीं करता। तो यहाँ पर ये क्लियर नहीं है कि Counselor के लिए एक्सपीरियंस है नहीं है, बट आप अप्लाई कर सकते हो फ्रेशर हो तो। बाकी इसमें एक आपको एक कॉल करनी पड़ेगी स्कूल को, आप पूछ सकते हो कि अगर आप फ्रेशर हो तो अप्लाई कर पाओगे नहीं कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है। सिंपल लिखा है at least three year experience in class one to five. और C B S E I C S E school जो है वो वन से फाइव के लिए Counselor अपॉइंट करते ही नहीं है। तो एक मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिखाऊंगा अभी, वहाँ जाके आप इनसे पता कर सकते हो, ठीक है। तो और क्या चीज़ें इसमें रीड कर लेते हैं, और क्या चीज़ें इसमें, ठीक है, और क्या क्या चीज़ दे रही है उन्होंने। बाकी नॉन टीचिंग पोस्ट आप देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको नेटवर्क प्रोवाइड कर दूंगा। आपको कोई भी टी ए डी ए नहीं मिलेगा आपको, जो भी आप जो अभी एग्जाम देने जाओगे, इंटरव्यू देने जाओगे, और इसमें आपको फीस लगेगी फॉर्म भरने की, वो बताऊंगा आपको कितनी फीस है अभी। बाकी तो पी डी एफ तो बिल्कुल भी क्लियर ही है नहीं। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो है आपके पंद्रह मार्च, और जो ये फॉर्म है कहाँ से आया है, वो जोन है आपका D A V M P, D V Madhya Pradesh zone से वैकेंसी है, इसमें आप अप्लाई कर पाओगे ईजिली, ठीक है। तो अब इसे देख लेते हैं एक बार, आ, इसका एक बार रीड कर लेते हैं। तो ये जो है आपकी ये है कौन सी एमपी जोन की है, बट ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाओगे। एमपी जोन अच्छा कर लेना अगर बाहर से भी हो तो, एमपी जोन अच्छा अच्छा स्टेट है एमपी, बट रेगुलर है, समझ लो गवर्नमेंट गवर्नमेंट सैलरी की अकॉर्डिंग गवर्नमेंट जॉब है समझ लो, क्योंकि थर्टी फाइव थाउजेंड आपको लेवल सिक्स का रेगुलर पे मिल रहा है, साथ में आपको D N S allowance, P F वगैरह भी मिलेगा, तो काफ़ी अच्छी फैसिलिटी गवर्नमेंट की पूरी फुल फैसिलिटी मिलेगी, तो अप्लाई कर लेना बाहर से भी हो तो। बात करते हैं क्या क्या और चीज़ कैसे अप्लाई करना है आपको, इसमें कितनी आपके इसमें फीस लगनी है, ठीक है। सबसे मैं आपको दिखाता हूँ सबसे पहले इसमें एक चीज़ कि जो आपके स्कूल्स यहाँ मेंशन करे हुए हैं, जो स्कूल्स यहाँ पे ग्रुप ए और ग्रुप बी में, ठीक है। देखो आ, कौन कौन सी ये देखो, ये है ग्रुप ए के स्कूल जितने भी हैं, ये यहाँ पे पब्लिक स्कूल काटनी वगैरह, और ये ग्रुप बी के स्कूल हैं। तो इन सब में वैकेंसीज हैं आपकी ग्रुप ए ग्रुप बी में, इन दोनों में से आपको किसी एक में अपॉइंट किया जाएगा। और सबसे पहले आपको फॉर्म भरने के लिए अपना वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यूज़ करना पड़ेगा, स्कैन कॉपी, और आपकी जो फोटो है वो तीन महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए, और आपके स्कैंड सिग्नेचर लगेंगे इसमें। और मैं फिर भी कह रहा हूँ फॉर्म सभी बच्चे इसका भरना है, ठीक है। और यह कैंडिडेट में apply for one post as per eligibility, एक पोस्ट आप अप्लाई कर सकते हो इसमें अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग। और एक बार जब आप फॉर्म सबमिट इसमें कर दोगे, once the form is submitted it can not be edited, तो फॉर्म अपने ध्यान से भरना, एक बार सबमिट कर दोगे तो दोबारा फॉर्म फिल ही नहीं होगा, ठीक है, एडिटेड नहीं होगा फॉर्म आपका। और सारे अपनी पर्सनल डिटेल वगैरह जो भी आपकी है, उसके बाद आपको भरने के बाद आपको इसमें फ़ीस लगेगी। तो फीस कहाँ है, जो फीस है वो जो फीस है वो नॉन रिफंडेबल होगी, ठीक है, will not be refunded in any case, आपकी फ़ीस रिफंडेड नहीं होगी, ठीक है। और क्या चीज़ दे रही है इसमें, और चीज़ दिखाता हूँ आपको कितने रुपये फीस वगैरह यहाँ पर है।
कैंडिडेट लिखा है candidate apply for the non teaching या teaching post will have two choice of centre cities. आपको एमपी में जितने स्कूल में वैकेंसीज है उसमें से आपको दो सिटीज़ मिलेंगी चॉइस करने के लिए, जहाँ पर एग्जाम या इंटरव्यू होगा आपका, ठीक है। जिन्होंने सबको सब कुछ यहाँ मेंशन कर रखा है। आपकी फोटो कितने के बी की होगी, क्या चीज़ होगी, यहाँ पर लिखा लिखा है फीस। आपको जो फीस है वो थ्री हंड्रेड रुपये लगेगी प्लस बैंक चार्जेस लगेंगे आपके टीचिंग एंड नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए। सभी पोस्ट के लिए सेम फीस है three hundred plus bank charges, जो आपकी नॉन रिफंडेबल होगी। और पूरा फॉर्म आपके ऑनलाइन रहेगा, फीस भी आपकी ऑनलाइन रहेगी, कोई डिमांड ड्राफ्ट वगैरह की दिक्कत इसमें है नहीं। तो कहीं से भी ऑल इंडिया से इसे भर लेना, एमपी अच्छा स्टेट है तो उसमें रेगुलर अपॉइंटमेंट है इसमें, ठीक है। ये रहा आपका इसमें, यहाँ से करोगे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो ये रहा स्टार्ट का लिंक, यहाँ से जाना स्टार्ट में, तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन और जो भी स्कैन कॉपी या फोटो वगैरह वो आप अप्लाई कर लेना, और जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो फिल करके यहाँ से फ़ी का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ से इसे भर सकते हो, ठीक है। तो रीजनल ऑफिस, असिस्टेंट रीजनल कहाँ है इसका, सबसे मेंशन है असिस्टेंट रीजनल एम पी यानी मध्य प्रदेश। जो वैकेंसी है पूरी वो कहाँ से है, D A V, D A V J P V D A public school near F C I godown Purani Katni Madhya Pradesh से वैकेंसी है। ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाओगे। फिर कह रहा हूँ भर लेना, छोड़ना मत इस वैकेंसी को, और एक बार कॉल कर लेना। आपके एक्सपीरियंस को लेकर पीडीएफ में काफ़ी कुछ कन्फ्यूजन है, तो ये रहा इनका कॉल नंबर, ठीक है। अगर कोई आपकी क्वेरी होगी तो आप इन्हें इस पर ईमेल कर सकते हो, यहाँ ईमेल आईडी है, साथ में यहाँ पर फ़ोन नंबर और टोल टोल नंबर भी दे रहे हैं, ठीक है। इन दोनों में से कॉल कर सकते हो। बाकी क्वेरी होगी तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लेना। बाकी मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.